हेलो बच्चों आप सभी का सवगत है मैट्स के इस लेक्चर में आज हम लोग एक और कोशन सौल करेंगे आगे बढ़ने से पहले बता दूँ कि अगर आप लोगो कोई डाउट है या कुछ पूछना है तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो टेलिग्राम पे टेलिग्राम आजकल इंडिया में बैन है तो इसका लिंक साथ ओपन नहीं हो रहा होगा लेकिन आप टेलिग्राम पे इसको सच कीजिए तो अपना चैनल दिखेगा और उसमें आप अगर कोई डाउट पूछना चाहो तो पूछ सकते हो अगर डाउट ऐसे ही होगा सेंपल सा तो मैं वहीं बता दूँगा और अगर मुझे सही लगेगा कि आपको इसका एक्स्प्लाइशन की जरुवत है तो मैं उसको यहां यूट्यूब पे भी अप्लोड कर सकता हूँ ठीक है तो अगला कॉश्चन क्या है कि इप अगला कॉश्चन क्या है कि इप without meaning in which c and s do not come together c और s साथ साथ नहीं आना चाहिए इसकी वैलू दी वी है is six factorial into k six factorial into k है वो सारे words जिसमें c और s साथ नहीं आ रहे हैं और सारे later use कि हम लोगों ने then k is equals to what यानि इसको permute करना है और जिसमें c और s साथ नहीं आ है वैसे कितने words होंगे तो पहले देखिए इसमें alphabets या letters कितने है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, 11 11 11 alphabets हैं अपने पास mathematics में और repetitions कितने हैं, m repeated हैं दो बार, a repeated हैं दो बार, ठीक है, t repeated हैं दो बार तो m repeated है, a repeated है, t repeated है, और क्या repeated है, h repeated नहीं है, e repeated नहीं है, और i repeated नहीं है, c repeated नहीं, s repeated नहीं है, तो m, a, t repeated है, दो बार, ठीक है तो कितने words बना सकते हैं जिसमें c और s साथ में ना हो, ठीक है बच्चों तो इसको solve करने के सबसासान तरीका यही होता है कि हम C और S को 7 में ले लेते हैं ठीक है और फिर words बनाते हैं कैसे कितने words बनेंगे जिसमें C और S alphabets 7 में हो तो C और S क्या बन गया एक unit बन गया यह एक count होगा तो आप total number of alphabets क्या होगा 10 हो गया है ठीक है तो 10 factorial से words बना सकते हैं अब divided by 2 factorial into 2 factorial into 2 factorial ठीक है यह तीनो repetitions के लिए और C और S को आपस में पर mute कर सकते हो दो तरीके से तो उपर में जाएगा 2 factorial यह हो गया number of words जिसमें C और S क्या है दोनों साथ साथ आ रहे हैं लेकिन अपने को वो चाहिए जिसमें C और S साथ साथ ना है तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा इसके लिए हमें total number of words से इसको घटा देना होगा तो total number of words कितने बना सकते हैं 11 factorial upon 2 factorial into 2 factorial into 2 factorial minus this यह होगा answer बच्चों इसको solve करोगे तो जो होगा वो के निकल के आ जाएगा तो देखे क्या रहा है कि 11 factorial minus 10 factorial यह क्या होगया 11 into 10 factorial आप common ले लो तो यह होगया 11 upon 2 factorial 2 factorial 2 factorial और यहां आएगा common 10 factorial है ना तो यह क्या बचेगा 11 minus ऊपर में क्या रहाएगा 2 ठीक है यह पूरा common आगया तो बच गया 2 और यहां बच गया 11 ग्यारह में से दो गया 9 तो 9 अपॉन 8 इंटू 10 फैक्टोरियल अपने को कहा तक पहुचाना है 6 फैक्टोरियल तक ठीक है तो कुछ नहीं करना है यह क्या हो जागा 10 इंटू 9 इंटू 8 इंटू 7 इंटू 10 इंटू 9 इंटू 8 इंटू 7 इसको मैं यहां लिखता हूं देखे क्या है 9 इंटू 10 को खोलता हूं तो यह हो जागा 10 इंटू 9 इंटू 8 इट देखी नीचे से कड़ जागा तो इसको हटाएं इंटू 7 इंटू 6 फैक्टोरियल तो आपका जो यह यही आपका क्या है के है तो यह क्या हो गया नौनमाइकासी इंटो साथ 567 और एक 0 यानि ए होगा अंसर बच्छो 5670 तो सिंपल सही कोश्चन था बहुत असान आज के लिए इतना ही अगर आपनों को कोई physics में या maths में डाउट है तो इस चैनल पर जाकर जरूर पूछें और subscribe क के लिए इतना ही थैंक यू